रवी और आर्थी के शादी हुए अभी एक महीना हुआ था दोनों के शादी बहुत ही धुमदाम से हो गई थी और हर कोई बहुत खुश था शादी के बाद पहली बार रवी को आर्थी के माई के जाने का मौका मिला था आर्थी ने जब रवी को बताया कि उन्हें माई के बुलाया है तो रवी थोड़ा गब्राहट में सूस करने लगता है लेकिन वो उसे जाहिर नहीं करना चाहता था जिसके चलते उसने बड़े आराम से आर्थी से पूछा सब लोग कैसे होंगे मुझे ठीक से अपनाएंगे ना वहाँ कोई मेरा मजाग तो नहीं उड़ाएगा ना मैं तुम से यह सब इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि तुम उस घर की बेटी हो किसका कैसा सौभाव है तुम अच्छे से जानती हो अगर तुमारे परिवार में क कोई ऐसा नहीं है जो आपका मजाग उड़ाएं कहीं ऐसा अब तुम मेरा मन रखने के लिए तो नहीं बोल रही हो ना देखो प्लीज मैं अपनी इंसल्ट नहीं करवाना चाहता हूँ इसलिए जो भी है मुझे पहले ही बता दो तुम हरे मैं सच बोल रही हूँ हमारे यहा क्योंकि मेरे घर में मेरे पूछे बिना कुछ भी नहीं होता सब लोग मेरी जित और मुझसे बहुत डरते हैं आप एक बर वहाँ चलो तो सही आपको खुद बखुद सबकुल पता चल जाएग यार तुम तो ऐसे कह रही हो मुझे डरा रही हो कहीं तुम अपने घर लिए कोष़िछ के लिए तयार हूं एपने पतनी आर्टि से पने सशुराल जाने के लिए हैं कर दी थी उसने एक सूट के भी पैक कर लिया था जिसमें कुछ जरूरी कप्ड़ें और कुछ अन्यय चीजे रही थी जो कि रवी ने अपनी पतनी के परिवार के लिए चुने रास्ते भर आर्ती ने रवी को अपने माईके के बारे में खूब कुछ बताया उसने अपनी मा के बनाए स्वादिष्ट वियंजनों की खूब तारिफ की थी और अपने भाई बहनों के किसे भी सुनाए ताकि रवी को थोड़ा हिम्मत मिल सके लेकिन उसके मन में अब भी यार मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है मुझे बहुत अजीब सा लग रहा है क्या तुमारे घर जाना जरूरी है आप भी अजीब इनसान हो, घर के करीब पहुचने के बाद मुझसे पूच रही हो, कि आपका वहाँ जाना जरूरी है या नहीं, अगर आपका वहाँ जाना जरूरी नहीं होता, तो भला मैं आपको क्यों कहती, कि आप मेरे साथ सासुराल चलिए ठीक है ना, मैं तो बस ऐसे ही पूच रहा था, तुम इतना गुस्सा क्यों कर रही हो, अरे यार आपकी बात ही गुस्सा करने वाली होती है, तो गुस्सा तो आएगा ही ना, आप चुपचाप मेरे साथ चलू ना, बिना बात के डरिये मत, कुछ नहीं होगा, मेरे परिवार पाले कोई जेरर नहीं है, चाप को पकड़ के कैदी बना ले, रवी जब आरती के माई के पहुचता है, तो देखता ही कि दर्वाजे पर उसके पिता जी, मा और माई भेहन खड़े हुए उनका इंतजार कर रहे हैं, तभी आरती की मा आगे बढ़ कर रवी का स्वागत करके उसे गले लगा कर बोलती है, आओ बेटा घर में आओ, तो हमारे परिवार का हिस्सा हो, अब इस घर में तुम्हारा स्वागत है हमने बहुत नाम सुना है दुमारा अरे तुम बिजनेस में बहुत नाम कमा रहे हो और ये जानकर हमें बहुत कुशी हुई और मुझे तो फक्र है कि तुम मेरे दामाद हो पापा जी मुझे भी आप लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगा और आप लोग बस अपना आशिरवाद ऐसे ही बनाई रखिये ताकि मैं अपने काम को और आगे बढ़ा सकूँ बेटा तुम हमारे दामाद हो और हमारा दामाद आगे बरेगा इस बात की हमें खुशी तो होगी ना हमारा आशिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है और बताओ बेटा घर में सब लोग ठीक तो है ना तुम्हें खाने में क्या पसंद है मैं वही बना दूँगी तुम्हारे लिए मम्मी जी आप प्यार से जो भी बना देंगी मैं खालूंगा मुझे आपके हातों से बनी हुई सबी चीज़े बहुत पसंद है वैसे आरती आपके खाने की बहुत तारीफ करती थी मैं भी आपके हातों का बना खाना खाना चाहता हूँ बेटा ये भी कोई कहने वाली बात है मैं अभी तुम्हाई ले अच्छे-च्छे वियंजर मना कर लेकर आती हूँ आरती की मा इतना कहकर रसोई में चुरी जाती है और धेर सारे पकवान बनाती है जैसे आलू, पूर्डी, मटर पनी और अन्या मिठाईयां भी इतने सारे पकवान देखकर रवी को लगता है ये जैसे कोई त्योहार चल रहा हो सब लोग हसी मज़ा करके खा रहे ही होते है बेटा तुम्हे खाना पसंद आया ना? खाने में कोई कमे तो नहीं थी ना? नहीं मम्मी जी खाना बहुत स्वादिश्ट है आपके हातों में तो सचमुच में जादू है आप बहुत अच्छा खाना बनाती है मेरा तो पेड भर गया लेकिन मन नहीं भरा थोड़ी देर बाद सभी अपने कमरे में चले जाते हैं और आराम करने लगते हैं थोड़ी देर बाद आर्थी के पिता उसके कमरे में आते हैं उसके परिवार, कामगास और पसंद नापसंद के बारे में बाते करते हैं जिसे सुनकर रवी को ऐसा लगता है कि वो अपने पिताजी से ही बात कर रहा है तब ही रवी मुस्कुराते हुए आर्ठी के पिता से बोलता है पापा जी आज आपने यह सारी बाते पोच कर मुझे अपने पन का ऐसास दिलाया है ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने पिताजी से ही बात कर रहा हूँ मुझे बिल्कुल यही महसूस हो रहा है मैं अपने ससुराल में हूँ, अपने ससुर से बात कर रहा हूँ बेटा मैं भी तुम्हें अपना बेटा मानता हूँ ना कि दमात पापा जी मैं भी आपको आपका बेटा बन कर दिखाऊंगा अगर मैं यहां नहीं आता तो मुझे तो पता ही नहीं चलता कि आखिर आप लोग कैसे हैं और मुझे बहुत पश्टावा होता बेटा अगर तुमसे मिलने का मौका नहीं मिलता और तुम्हारे साथ समय बिताने का मौका नहीं मिलता तो शायद तुम्हारे इतने अच्छे सवबाब को मैं जान नहीं पाता अब मेरी बेटी का जीवन सफल हो गया है बहुत किसमत वाली है वो बाबा जी किस्मत वाला तो मैं हूँ जो मुझे आरती जैसी जीवन साथी मिली वह बहुत ही समझदार है और नेक दिल भी है उसने मेरे घर को बहुत अच्छे से समाल रखा है तो है सबी लोगों की बहुत तारीफ करती है और उसकी भी सबी लोग बहुत इज़त करते है आप लोगों ने उसे बहुत अच्छे संसकार दिये है पेटा अब मैंने सुना है कल तुम जा रहे हो हान जी हम तो कल वापस जा रहे हैं लेकिन आप चिंता मत करिये मैं जल्दी ही फिर वापस आऊंगा आपके साथ फिर से समय बिताऊंगा अगले दिन सुभार रवी आरती के साथ अपने घर के लिए निकल लेता है रास्ते में वह आरती से बात करते हुए बोलता है आरती मुझे तुमारे घर जाकर और तुमारे परिवार वालों से मिलकर बहुत अच्छा लगा इतने सारे दिन ऐसे बीट गए जैसे मानो अभी कल ही की बात हो उनका प्यार और अपनापन मेरे दिल को छूसा गया है मैं जानती थी कि आप उन्हें जरूर पसंद करोगे और वो लोग भी आपको जरूर पसंद करेंगी क्योंकि आप लोगों का सूभा बिलकुल एक जैसा है मैं तुमसे वादा करता हूँ कि आज के बाद जब भी तुमारे मायके जाने का मौका मिलेगा तो मैं भी तुमारे साथ चलूँँगा तो मैं कवी भी अकेले नहीं जाने दूंगा आके मेरा भी तो वह ससुराल है हाँ हाँ बिल्कुल क्यों नहीं अब आप अपनी खातिरदारी का मौका कैसे छोड़ दोगे अब आपको पता चल गया ना कि मेरे माई के में आपकी खातिरदारी मुझसे भी ज़्यादा जरूरी है वह तो होगा ही क्योंकि मैं उस घर का एकलोता दामाद हूँ और तुम्हारे माबाब के लिए बेटा तुम्हारे घर में सभी ने मुझे दामाद नहीं बलकि एक बेटे ऐसा प्यार दिया है इसमें थोड़ी बहुत हिस्यदारी आपकी भी है क्योंकि वहाँ पहुँचने के बाद आपने भी कभी उनका दामाद होने का घमर नहीं दिखाया उन्हें सिर्फ प्यार दिखाया सभी का मान सम्मान किया इस वज़ा से वहाँ के लोग आपकी तारीफ करदे ठक नहीं रहे थे और आपकी इज़त इसलिए बनी रवी ने अपने ससुराल के पहले दिन को लेकर जो भी अनुभव किया था वहें उसे बहुत ही जादा अच्छा लग रहा था उसे एहसास हुआ कि शादे के बाद सिर्फ दो लोगों का ही मिलन नहीं होता बलकि दो परिवारों का भी मिलन होता है इस तरहां रवी के दिल में अपने ससुराल में बिताया पहला दिन हमेशा के लिए कुछ अच्छे यादे बन कर बस जाता है भावना घर का सारा काम करी रही होती है कि तब ही वो अपनी बहु अंजु को आवाज लगाती है अरे बहु कहां है तू मैंने घर का सारा काम भी कर दिया और तेरी अब तक आँखे नहीं कुली मैंने सारे काम कर दिये अब उठकर खाना भी खा ले माजे आपने काम कर लिया तो मुझे क्यों बोल रही हो मुझे जब उठना होगा मैं तब ही उठ जाओंगी आप अपना काम करो ना मुझे ज़्यादा बक्वास मत करो बहु मैं तेरी बुराई के लिए थोड़ी न बोल रही हूँ मैं तो बस तुझे खाने के लिए बोल रही हूँ इतना भी नहीं होगा क्या मा जी जब मैं आराम कर रही होती हूँ न तब ही आपको इतनी दिक्कत होती है ठीक है बहु अगर तुझे इतनी ही ज़्यादा दिक्कत हो रही है न तो मैं तुझे कुछ नहीं बोलूँगी जो करना है कर ले भावना को अपनी भववपर बहुत ज़्यादा गुसा आता है और वो वहाँ से गुसे में चली जाती है अंजू भी वापस से सोने लग जाती है अंजू अपनी सास की ना कोई बात सुनती और ना ही अपनी सास की जरा सी भी इज़त करती ऐसे ही कई दिन निकल जाते हैं अंजू टीवी देख रही होती है और वही भावना अपनी बजार से सबजियां लेकर अपनी पडोसन हेमा के साथ घर आती है कि तभी भावना को चक्कर आ जाते हैं और वो वही गिर जाती है अरे बहु देख तो जरा तेरी सास को चक्कर आ गए है जरा इसे डॉक्टर के पास ले जा रुको आंटी मैं अभी डॉक्टर को फोन कर देती हूं हमें कहीं जाने की जरुवत नहीं है जो करना है जल्दी से कर बेचारी भावना इस उमर में इतना सारा काम करती है तू अपने सास पर रहम नहीं खा सकती जरा साभी तू भी कभी अपने हाथ पर चला लिया कर आर्टी जी मैं अपने हाथ पर चला कर ही डॉक्टर को फोन करूंगी और आप मुझे जादा ग्यान मत दो मुझे अच्छे से पता है कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अंजु जल्ली से डॉक्टर को बुलाती है और डॉक्टर भावना का चेक अप करने रखते हैं चेक अप करने के बाद ये पता चलता है कि भावना गर्ववती है ये खबर सुन कर तो अंजू के पैरो तले जमीन ही किसक जाती है मा जी आपको इतना टाइम कब मिला कि आपने मेरे लिए छोटा देवर को लाने की प्लैनिंग भी कर ली अरे आपको शरम नहीं आई इस उमर में भी ये सब करते हुए बहू इसमें शरम वाली क्या बात है तेरी सास कोई पहली बार थोड़ी ना गर्वती हुई है जो उसे शरम है जिस शरम की बात तो कर रही है न ये शरम कुछ साल पहले ही आ जाती तो तो इस घर में बहू बनकर नहीं आती आंटी जे आप मारे घर के मामलों में क्यों आ रही हो माजी को अपने पोता-पोती खिलाने की उमर में खुद गर्वती बनना है और अब मैंने कुछ बोलू भी ना ये तो गलत है ना हाँ कुछ ज़्यादा ही गलत है बेचारी सास दिन रात अपने बहू के लिए घरती रहती है लेकिन फिर भी बहू को कोई भी कदर नहीं है सास जिसका सहारा बनना चाहिए बहू को उसे ताने दे रही है कोई बात नहीं है माँ अभी इसका गुसा करना भी जायाज है इस तरह से लेकिन धीरे धीरे बहु का गुष्सा सान्त हो जाएगा अब तू भी जा अपने घर में तुझे भी तो सौकाम होंगे ना भावना हमेशा से ही अपनी बहु का साथ देती रहती थी भले ही वो गलत क्यों ना हो लेकिन ये सब अंजू को नहीं दिखता था वो हमेशा से अपनी सास को नीचा दिखाती और सुनाती रहती जब अपनी सास की गर्ववती होने की ख़बर अंजू को लगी तब वो अपनी सास का जीना ही हराम कर देती कुछ दिना बाद घर में राशन नहीं था तो भावना अपनी बहु के पास जाती है बहु घर में जरा सभी राशन नहीं है जा तो जरा मार्केट से राशन लेया मा जी राशन नहीं है तो आप मुझे क्यों राशन लाने को कह रही है आप भी तो राशन ला सकती है ना बहु तो जानती है ना कि मैं गर्ववती हूँ ऐसी हालत में राशन कैसे ला सकती हूँ हाँ तो आप गर्भुवती भी तो अपनी मर्जी सही होई हो ना अब इसमें लाचारिया बेबस क्यों बन रही हो ठीक है बहू तुझे अपनी सास का अपमान करना है तो कर लेकिन मेरे पेट में पर रहे बच्चे की बारे में तो सूच मैंने कभी तुझे कोई काम करने को नहीं कहा ये बात तो अच्छे से जानती है हाँ तो अब आप ही करो ना आप मुझे कोई काम करने को बोल भी कैसे सकती हो अपनी सास को इतना सारा काम करते हुए देखकर भी अंजू को अपनी सास पर जरा भी तरस नहीं आता और वो बिल्कुल निठरलों की तरह अराम फर्मा रही होती है कुछ दिनों बाद अंजू भावना का पती मनोज भावना का बेटा अजे तीनों साथ में बैट कर टेबल पर खाना खाते हैं और भावना खाना लाती है अरे मा आप ये काम क्यों कर रही हो आपको तो पता है ना इस हालत में जितना अराम करो बच्चे के लिए उतना अच्छा होता है अरे फिर भी आप काम कर रही हो अरे ये सब तो अंजू भी कर लेगी गर्ब से मा जी है और काम करूं मैं ये कौन सी बात हुई ये तुम क्या बोले जा रही हो अंजू, जरा तुम मा को देखो, अरे कितनी तकलीफ है उन्हें, फिर भी बिना कुछ कहे, बिना कुछ बोले, सारे काम किये जा रही है, और एक तुम हो, कि मास्त आराम से बैठी हो, तुम्हें शरम नहीं आती? अरे किस बात की शरम, शरम तो मा जी और पिता जी को आनी चाहिए, जिस उम्र में बच्चों के बच्चे होते हैं, उस उम्र में इन दोनों को प्यार करना है, अब गरी ही लिया है, तो खुद ही समा लें? यहीं, अगर मा की जगना, तुम गरवती होती, और मा ने तुम्हें ये सब कहा होता, तो क्या तुम्हें बच्चे करने चाहिए, आप क्या खुद बैठ पर पड़े रहने की उम्र में, पालने में बच्चे को जूला जूलाए हम? सच में अंजू, तुम्हारा दिलना इतना पत्थर हो गया है, मैंने तो सोचा भी नहीं था, तुम्हारी सोच इतनी घटियक कैसे हो सकती है, यार, शरम आनी चाहिए तुम्हें, और मुझे भी शरम आनी चाहिए, कि मैंने तुम से शादी की है, अपनी मा बाप की करतूतों पर भी धोड़ी बहुत शरम कर ली होती, तो ज्यादा अच्छा होता, बस कर अजे, तु बहु को क्यों खामाखा इतना सुनाय जा रहा है, अरे बहु की अपनी भी जिंदिगी है, वो क्यों अपनी सास की पीछे-पीछे ही लगे, और अब चुपकर जाओ और शांती से खा अपने पती से इतना सुनने के बाद भी अंजु को अकल नहीं आती, और वो अब भी अपनी सास की किसी भी काम में मदद नहीं करती, दिन निकल रहे थे, और अब सब कुछ अकेले ही भावना को करना पड़ रहा था, कुछ दिनों बाद भावना सीड़ियों से गिर जाती है आ बहू, अजे कुई बचाओ मुझे, भावना की आवाज अंजु को सास सुनाई दे रही थी, लेकिन वो अपनी सास को देखने के लिए बिल्कुल भी बाहर नहीं आती, और भावना दर्द से तड़पते तडपते वहीं पर अपना दम तोड़ देती है, कुछ देर बाद अजे, मनोज जी भावना भी इस दुनिया में नहीं रही और उसका बच्चा भी नहीं बचा, क्या? ये खबर सुनकर तो अजे और मनोज दोनों बहुत रोने लगते हैं, और कुछ देर बाद में हाथ में चिप्स का पैकेट लेकर अंजु वहां आती है, अंजु को वहां अजे और बहुत ज्यादा गुस्सा करने लगता है, और वह गुस्से में अंजु को एक जोर से थपड मारता है, तुम्हारे इस निठले पन के कारण मुझसे आज मेरी मा चिन गई, मेरी मा इस दुनिया में नहीं रही, क्या? ये क्या बोल रहे हैं आप, मा जी इस दुनिय अरे मेरी मा को देखने भी नहीं आई तो, अरे मेरी मा बिचारी दर्द के मारे तरफ तरफ के मर गई, और तुम, मुझे सच में कुछ नहीं पता था, माजी मुझे माफ कर दो माजी, माफी मांग रही हो, हाँ, माफी मांग रही हो, अब तुम्हारे माफी मांगने से मेरी म माँ जिन्दा हो जाएगी क्या हां जिन्दा हो जाएगी नहीं होगी मेरी माँ जार चुकी है मर चुकी है मेरी माँ सिर्फ तुम्हारे कारण आज तुम्हारे कारण मैं अपनी माँ से दूर हो चुक हुआ हमेशा हमेशा के लिए जब मेरी माँ को ज़ुरत थी मेरी मैं तो उ पर चुक्यों मेरे लिए अजे अंजु को घर से निकाल देता है अंजु भी अब खुद को कभी माफ नहीं कर पाती सोना और सोनम बचपन से ही अच्छे दोस्त थे सोना की शादी सोनम के भाई रमेश से हो जाती है और अब दोनों दोस्त भावी और ननत के रिष्टे में बं कभी अलग नहीं होंगे इसलिए मैंने तेरे भाई से शादी कर ली और तेरी भावी बनगा तेरे घर आ गई हाँ अब आप मेरे घर आ गई हो तो मुझे इस बात की बहुत खुशी है हाँ आप तेरी शादी के बात तो अब तुम मेरे साथ यहीं रहोगी अरे ऐसा नहीं हो अपने घर से अपने ससुराल आई है वैसे ही सोनम को भी तो अपने ससुराल जाना पड़ेगा न अपनों को छोड़ कर नहीं वो नहीं जाएगी हमने वादा किया था कि हम साथ रहेंगे बहू तू पागल हो गई है और तेरे इस पागलपन के चकर में मैं अपनी बेटी के पती को घर जमाई बना दूँ लोग समाज क्या कहेंगे तुझे कोई अंदाजा भी है मा जी मुझे कुछ नहीं बता आपको जो करना है वो कीजी लेकिन मैं सोनम को यहां से कहीं नहीं जाने दूँगी मैंने सोनम को अपनी दोस्ते पढ़ कर माना है शान्थ हो जाओ सोना भावी ठीक है मैं आपके साथ ही रहूँगी अभी हम जो काम कर रहे हैं वो कर लेते हैं सोनम के बाद सुनकर सोना शान्थ हो जाती है और अपना काम करने में लग जाती है ऐसे ही वक्त गुजरता रहता है और एक दिन सोनम के लिए ब्रिजेश नाम के लड़की का रिष्टा आता है ब्रिजेश को सोनम बहुत पसंद आती है और दोनों का रिष्टा तै हो जाता है सब बैठकर बात ही कर रहे थी कि तब ही सोनम ब्रिजेश को कहती है हम दोनों अलग ना हो जाए इसलिए मैंने इसके भाई से शादी की। ठीक वैसे ही आप सोनम से शादी करके हमारे घर आकर घर जमाई बन कर रहें। ताकि हम दोनों एक साथ ही रहें। आपका दिमाग तो ठीक है ना भाबी। अच्छा माजी मैं चलता हूँ और हाँ अपनी बहु को समझा दो कि सोनम मेरे घर जाएगी ना कि मैं आपके घर आउँगा। और हाँ मैं आपको शादी के लिए डेड निकरवा के बताता हूँ। ब्रिजेश इतना कहकर सोनम के घर से चला जाता है और अपने घर पहुचकर पंडिश से शादी की डेट निकलवा कर कांता को फोन करके बता दीता है। कुछ दिनों बाद सोनम और ब्रिजेश की शादी बड़े ही धूमधाम से हो जाती है। दोसी तरफ सोना को पता था कि ब्रिजिश सोनम को यहां रहने नहीं देगा तो वो अपना बैक पैक करने लगती है तब ही सोना का पती रमेश आता है सोना तुम कहीं जा रही हो क्या जो अपना ये बैक पैक कर रही हो हाँ, मैं सोनम के साथ उसके ससुरा आ जा रही हूँ, मैं उसी के साथ रहूँगी तुम पागल हो गई हो क्या, तुम सोनम के साथ जाके क्या करोगी चुपचाप से पना बैग छोड़ो और सोनम का विदा कर निकले चलो, वक्त हो गया है, देर हो रही है नहीं, मैं सोनम के साथ जाऊंगी या तो सोनम यही रहेगी या तो मैं अपनी ननत के साथ जाऊंगी सोना इतना बोल कर अपना बैग उठा कर बाहर चली जाती है और सोनम की गाड़ी में अपना सामान रख देती है और सोनम को जाकर बोलती है अब बस बहुत हो गया सोनम, चलो, अब जल्दी चलो मैं तयार हूँ आप तयार हैं भावी, आप कहीं जा रही हो क्या और ये बैग क्यों रखवाया है मैं भावी से पहले तुम्हारी दोस्त हूँ, तो मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे ससुराल जा रही हूँ और लड़की के माई के से किसी ना किसी को साथ में जाना ही होता है तो मैं साथ में जातो रही हूँ पर साथ में कोई बच्चा जाता है भावी ना की कोई भावी सोना सब के आगे जिद करने लगती है और सब उसको रोकने की कोशिश करते हैं मगर वो जित पर अड़ जाती है और किसी की नहीं सुनती इतना सब ड्रामा होने के बाद सोनम बोलती है अच्छा ठीक है जाने दो भाईया एक दो दिन बाद आपकी याद आएगी तो वो खुद ही आजाएंगी ससुराल ही तो जा रही है वो मेरे मैं समझा कर वापस भेज़ दूगी सोनम के बाद सब मान जाते हैं और आधे मन से उसको जाने की इजासत दे देते हैं सोनम की विदाई हो जाती है और सोना सोनम के ससुराल की तरफ निकल जाती है कुछ दिर पाद दोनों अप अपनी ससुराल आ जाते हैं ब्रजेश की मा ललीता सोनम और ब्रजेश की ग्रह पर वेश के रस्म करवाती है और उनके साथ ही सोना भी थी वहाँ पर सभी औरते ये सब देखकर चौप जाती है तभी ललीता की पडोसन कहती है अरे वाल अनीता सबी बहुएं अपने साथ अपने भाणजी को लेकर आती है लेकिन तेरी बहुत अपनी भावी को ही ले आई है हाँ वो एक दो दिन ही हा रहेंगे फिर वो चली जाएंगी हाँ अब ये हमारी महमान है और महमान के इज़्जदकन हमारा तो कामी है और तेरी तो आदत है हर किसी के घर में आग लगाने की तू कुछ भी सोचे लेकिन ये बहुत अजीब बात है कि ननन के साथ भावी आई है और अब पता चले कि तेरी बहु के साथ तेरा बेटा नहीं तेरी बहु की भावी ही सोजय सिर्टो हो गई तेरे बेटे की पहली रात पडोसन के इतना कहते ही वहाँ पर मौजूद सारी औरते हसनी लगती है लेकिन ललिता उन पर ध्यान नहीं देती और रस्में पूरी करके उनको अपनी कमरे में भीज देती है कुछ तेर बाद सोनम को ब्रजेश को कमरे में भीज देती है और ललिता सोना से बोलती है सोना बहु तु मेरे साथ चल, मैं तुझको तुभारे कमरे में चोड़ देती हूं मेरा कमरा? अरे नहीं नहीं, मुझे त। अपनी नणत के साथ ही सोना है तो मैं तो उसके कमरे में ही सोने जा रही हूँ बहु पर आज उसकी पहली रात है और पती-पत्नी को अकेले ही छोड़ देना चाहिए तुझको तो पता ही होगा मुझे कुछ नहीं बता पती-पत्नी मुँ बाद में है लेकिन उससे बहले सोनम मेरे दोस्त है खराब हो गया है वो तेरी पहली रात को तेरे सा शोना चाहती है ऐसा कभी होता है क्या भाभी आपका दिमाग ठोठीक है न या भाःया को फोन करू तो वो आपको ले जाएं कर लो जो करना है आज आत मुझे तुम्हारे साथ ही सोना है बस मुझे कुछ नहीं पता सोना फिर एक बार जिद करने लग जाती है और उसकी जिद के आगे फिर सब हार जाते है और सोनम सोना को लेकर अपने कमरे में सोनी चली जाती है ललीदा और व्रिजेश को ये सब देखकर बहुत जादा गुसा आता है और लेकिन वो फिर भी कुछ नहीं कर पाते वो दोनों भी अपने कमरे में सोनी चले जाती है सोना तो सो गई थी लेकिन सोनम सोना को देखकर अपने मन में कहती है आज मेरी ससुरान में पहली रात है और मैं अपने पती को छोड़ कर अपनी भापी के साथ सो रही हूँ अगर ये बात लोगों को पता चली तो कितनी शरम की बात होगी आज तो ठीक है कर्मेन को ऐसा नहीं करने दूगी कुछ देर बाद सोनम को भी नींद आ जाती है और वो भी सो जाती है अगले दिन दोनों सुभा जब सो कर उठते हैं तो सोना पूरे दिन सोनम के पीछे पीछे घुमती है जिससे के घर के सब ही लोग अब सोनम से परिशान हो जाते हैं फिर रात को सब सो रहे थी कि तब भी ललीता सोना से कहती है सोना बहु आज अलग सोने का इरादा है या सोनम बहु के साथ ही सोई आज भी आपने बिल्कुल सही पकड़ा है माजी आज भी मैं सोनम के साथ ही सोने वाली हूँ आपको कोई तकलीफ है क्या सोना फिर एक बार जिद करने लगती है लेकिन इस बार सोनम को सोना पर बहुत गुस्सा आता है और सोनम सोना से कहती है बस बहुत हो गया भाबी अब तो आप मुझे परेशान कर रही हो कल मेरी पहली रात ती लेकिन आप मेरे स्थाथ सो गई और मैं आपके चकर में अपने पती को बिल्कुल टाइम नहीं दे पा रही हूँ आप मेरी घर से चली जाओ पर सोनम हमारी दोस्ती का क्या कैसी दोस्ती जिसमें आप जबर ज़स्ती मेरे ससुराल आई और मेरे कमरे तक चली गई मेरी पहली रात खराब कर दी मैं भाया को कोल कर रही हूँ वो आएंगे और आपको ले जाएंगे आप जब मेरे घर आई थी क्या मैं आपके साथ आपके कमरे में सोने गई थी जब मुझे ऐसे परिशान कर रही हो आप मेरे घर से चली जाओ Сोना को सोनम के बात का बहुत बुरा लगता है और अपने हरकतों पर पश्टावा होता है कुछ देर बाद रमेश आता है और सोना को अपने साथ ले जाता है ये सब देखकर ब्रिजेश खुश हो जाता है कि सोनम ने एक सही फैसला लिया और दोनों कमरे में आराम करने चली जाती हैं और इस तरह से ननत की ससुराल में उसकी दूसरी रात होती है प्रग्या अपनी शादी के लिए बहुत ज़ादा एक्साइटिड थी और बहुत खुशी-खुशी अपनी शादी की शॉपिंग भी कर रहे थी एक दिन प्रग्या अपनी सहिली जिया के साथ शॉपिंग के लिए जाती है प्रग्या तू इतनी ज़ादा खुश कैसे है अपनी शादी से मैं तो यही सोशती रहती हूँ कि अपनी शादी के बाद ससुराल में कैसे रहेगी और तू है कि मस्चल हो रखी है तुझे टैंसन नहीं होती क्या टैंसन कैसी टैंसन मैं तो बहुत ज़ादा खुश हूँ कि मेरी शादी होने वाली है हाँ और साधी करके तू एक छोटे से गाउं में रहने वाली है ये कभी सोचा है तुने या नहीं तो एक छोटा सा गाउं तो ऐसे बोल रही है जैसे उस गाउं में मैं सास तक नहीं रे पाऊंगी यार तू समझ नहीं रही मैं क्या बोलना चाहती हूँ एक दो दिन के लिए हम गाउं जाते हैं तो हमारी हालत खराब हो जाती है लेकिन यहां तो एक दो दिन नहीं बलकि पूरी जिंदगी के लिए जा रही है लेकिन मैं खुश होना और मुझे नहीं लगता कि हमें उस जगह रहने में जरा भी बरिशानी होनी चाहिए जहां में खुशी मिले मेरे माँ बापा मेरी शादी के लिए मान गए है मेरे पसंद के लड़के से शादी हो रही है मेरी ये शादी तेरे लिए कब जंजाल बन जाएगी तुझो कुछ भी पता नहीं चलेगा देख अगर तु मेरी शादी से खुश नहीं है तो कोई जरुवत नहीं है तुझे मेरी शादी में आने की अरे मैं तेरी दोस्त हूँ मैं तेरे हर फैसले में साथ रहती हूँ लेकिन तु है ये मेरी शादी हो रही है और उसके लिए तो मुझे ही सुना रही है यार मैं तुझे मना करने वाली या सुनाने वाली होती ही कौन हूँ मैं तु बस यही चाहती हूँ तू खुश रहे और मैं तुझे इसले बोल रही हूँ क्योंकि तू सहर में पली बड़ी है और अब गाउ में ससुरान वहाँ सब पता नहीं कैसा होगा क्या पता किसी को लेकिन अगर तुझे मेरी बात का बुरा लगा हो तो मुझे माफ कर दे नहीं यार बुरा लगने वाली बात नहीं है लेकिन मेरी सहेली है तू अगर तू ही मेरी शादी में खुश नहीं रहेगी तो मुझे भी पता है तू मेरा भला चाहती है लेकिन तू भी समझना कि मेरी खुशी जरूरी होनी चाहिए ना कि ये गाओं और शहर और तू खुश रहेगी, तो मुझे भी तो खुशी होगी ना तू ना ऐसी ही बातों में पूरा टाइम खराब कर दे, फिर बाद में तू मेरा ही सर खाएगी मुझे ये भी लाना था, वो भी लाना था, चल अब ले ले, मेरी एक लौती बेस्ट्फिंट की साधी है, मुझे भी शौपिंग करनी है दोनों दोस्त, शादी की शौपिंग के लिए चले जाते हैं, प्रग्या की कुछी दिनों बाद शादी हो जाती है और वो शादी के बाद अपने पती हेमंद के गाउ में रहने के लिए चली जाती है गाउ में जाते ही, प्रग्या जब हेमंद के घर यानि के अपने ससुराल को देखती है, तो वो पूरी तरह से चौंक जाती है हेमंद, ये तुम्हारा घर है? हाँ, लेकिन ये सब मेरा ही नहीं, बलकि अब सब कुछ तुम्हारा भी है इस गर में कैसे रह सकते हैं? ये तो शुरू होते ही खतम हो गया हेमंद की इतने बुरे हालात थे क्या हो गया प्रग्या? तुम चुप क्यो खड़ी हो? कुछ बोलो ना हेमंद, ये मेरा ससुराल को ज़्यादा ही बुरे हालात में नहीं है मेरा मतलब की कुछ ज़्यादा ही टूटा फूटा है ऐसा लग रहा है, यहाँ पर तो कोई रहता ही ना हो काफी समय से नहीं तो, कितना सही तो है? यहाँ मेरा पूरा परिवार रहता है गाउ में ऐसे ही तो रहते हैं न और ऐसे ही सभी लोग के घर होते हैं मेरी शादी होने वाली थी इसलिए हमने अभी इसमें और भी कुछ काम करवाए हैं अच्छा लगा न वैसे तुम्हारा ससराल प्रग्या तुम बीना बार वर पता नहीं कहां खो जाती हो एक काम करो, तुम यहीं बैठो, मैं अभी मा को बुला कर लेके आता हूँ वो तुमारी आरती उतारेगी, तब तुम घर में प्रवेश करना, ठीक है? प्रग्य अपने ससुराल में आतो गई थी, लेकिन अपने ससुराल को टूटी-फूटी हालत में देखकर प्रग्य का मो बंद हो जाता है, अब जैसे तैसे प्रग्य अपने ससुराल में पहला दिन तो निकाल ही रही थी कि तभी उसी शाम प्रग्य को बातरूम जाना था, और वो अपनी सास कलपना को बोलती है मा जी, मुझे ना बातरूम जाना है, या बातरूम कहा है? बहु वो परदा दिख रहा है न, जाओ, उसके पीछे ही कर लो जो भी करना है मा जी, परदे के पीछे बातरूम है क्या? हाँ, परदे के पीछे ही बातरूम है, पूरे गाओं में एक हमारे ही घर है, जिसमें बातरूम है अच्छा, वो सब तो ठीक है, लेकिन दर्वाजा तो है न, परदे के पीछे, और मुझे इंग्लिश टॉयलेट में जाने की यादत है, तो I hope कि इंग्लिश ही टॉयलेट होगा अरे बहुरिया, इतनी इतनी सी बातों को लेकर सोचने लग जाओगी न तुम, तो कैसे आदर डालोगी ससुराल की, अच्छा जाओ, तब तक कुछ खाने का बना देती हूँ तुम्हारे लिए मैं हर गुजरते दिन के साथ प्रग्या का वहां रहना कठिन होता जा रहा था, कुछ दिनों बाद प्रग्या का डोसा खाने का मन होता है, तो वह अपने पती और सास के पास जादी है मा जी मुझे डोसा खाने का बहुत मन हो रहा है, यहां कहीं डोसा नहीं मिलता क्या? बहु ये डोसा क्या होता है हमने तो कभी नहीं खाया उपनी उमर हो गई है मेरी लेकिन आज तक मैंने बस रोटी ही खाई है रोटी से भी उपर कुछ होता है क्या मा ये डोसा यहाँ नहीं मिलता है ना तभी तो आपको नहीं पता यहाँ नहीं मिलता क्या मतलब है कि यहाँ नहीं मिलता मुझे कुछ नहीं बता मुझे तो डोसा खाना है बहु अब तु कुवार ही नहीं है जो कुछ भी जिद कर रही है अब तेरी शादी हो चुकिये शादी के बाद ससुराल में भले ही रोटी मिले या वो तेरा डोसा मिले सब कुछ तुझे खुशी-खुशी ही खाना चाहिए इतने दिनों से तो मैं खुशी-खुशी ही खा रही थी ना ये सब आज तक कभी कुछ बोला है क्या मैंने नहीं ना तो आप लोग क्या मेरे लिए इतना नहीं कर सकती कि मेरा जो मन है वो ही खिला दे बहु हम क्यों जान बुचकर तुझे कुछ खाने से रोकेंगे ससुराल को भी तो देखना पड़ता है ना जो तु देख ही नहीं रही है और जब कभी अपने माबाप से मिलने जाएगी तो खा लियो ना जो खाना हो पहली बात तो ससुराल में कुछ देखने लायक नहीं है जो मैं देखूं और रही बात माई के जाकर ही खाना है तो बोल दो ना कि आप लोगों से आपकी बहु की एक इच्छा पूरी नहीं हो रही प्रग्या तुम इतना गुस्ता यो कर रही हो मा का वो मतलब नहीं था जो तुम समझ रही हो मा जी का जो कुछ भी मतलब हो मेरा तो यही मतलब है जो आप लोग समझ रहे हो और जा रही हूँ मैं अपने माई के जो मन होगा वही खाऊंगी वहाँ प्रग्या गुस्सी में गाउं से शहर अपनी मा के घर निकल जाती है और जैसे ही शहर अपनी मा के घर आती है तो प्रग्या अपनी मा अनुपमा के गले लगाकर जोर-जोर से रोने लगती है अरे प्रग्या बेटा, तू अचानक से यहां कैसे? ना कोई खबर की नहीं कुछ पताया और तू ये बता कि तू इतना रो क्यों रही है सब ठीक तो है ना किसी ने कुछ कहा तो नहीं न तुझे मा अब मुझे अपने ससुराल नहीं जाना है अब मैं यहीं आपके पास रहूंगी ससुराल नहीं जाना ये तू क्या बोल रही है बेटा कुछ हुआ है तो बता न अपनी मा को और अगर कोई बात हो भी गई है तो ऐसे अपना ससुराल तो छोड़ कर नहीं आते न चुपोचा और बता मुझे की हुआ क्या है मा उसे ससुराल कहते है अरे ससुराल कहने लायक होना भी तो चाहिए न एक डंका घर तक नहीं है अरे खाने को रोटी देते है बस और कपड़े तो है भी नहीं उनके पास अच्छे अच्छा तो तुझे परिशानी ससुराल रोटी और कपड़े से हो रही है और नहीं तो क्या, उसे मैं तो अपना ससुराल मान ही नहीं सकती अच्छा ये बता, तेरी सास तुझे बाद बाद पर ताने देती है नहीं, मेरी सास तो काफी अच्छी है, हर काम में मेरा साथ देती है कुछ कभी कहती भी नहीं है मुझे यहां तक कि जब हीमन से बहस हो जाये न तो भी अपने बेटे को ही गलत बोलती है अच्छा फिर तुझे हीमन परिशान करता होगा नहीं मां हीमन तो बहुत अच्छा है और हर काम उसे पुछ कर करता है तो बस फिर तेरा ससुराल इतना अच्छा तो है दे, हम लोग भी पहले गाउं में ही रहते थे तेरे पिता का मैंने साथ दिया तेरी तरह भाग के माई के नहीं आ गई और यहां तो तुझे सास भी तुझे अच्छी मिली है तो छोटी-छोटी चीजों को देखेगी तो कभी कुछ नहीं हो पाएगी अपनी मा की बात सुनकर प्रग्या को अपनी गलती का एहसास होता है और वो वापस अपने ससुराल चली जाती है जहां सबसे माफी मांग कर वो अपनी सास और पती दोनों के साथ रहती है दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा